कहिए कैसे हैं आप? मेंटली वीक हम क्यों हो जाते हैं? स्ट्रॉन्ग क्यों नहीं रह पाते? स्ट्रॉन्ग रहने के लिए हम क्या करें, क्या ना करें, आज मैं इसी बारे में कुछ बात कर रही हूँ। देखिए, सबसे पहले तो ये समझना होगा कि लाइफ है क्या, हमारी ज़िंदगी ये एक संघर्ष है, एक स्ट्रगल है और ये सभी के लिए है। ये जो अप डाउन्स आते हैं, प्रॉब्लम्स आती हैं, ये एक जने के लिए नहीं आती। कई बार हम ये कहते हैं ना, ये हमारे ऊपर ही हो रहा है, ये भगवान हमारी परीक्षा ले रहा है, ये सबके साथ होता है। देखिए, जंगल में ना एक हिरण शेर से तेज इसलिए भागता है कि शेर उसे ना खा जाए। वहीं शेर हिरण से तेज इसलिए भागता है कहीं वो भूखा ही ना रह जाए। तो ये स्ट्रगल है, ये सभी के लिए स्ट्रगल है, जिंदा रहने के लिए सभी स्ट्रगल कर रहे हैं। देखिए, जब हमारे पास कोई प्रॉब्लम आती है ना, तो हमारे पास दो ऑप्शंस होती हैं, या तो भाग लो या भाग लो। यानी भाग लो का मतलब पार्टिसिपेट करो, सामना करो, या फिर भाग लो, भाग जाओ, रन अवे। तो ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, जब प्रॉब्लम आती है ना, घबरा जाते हैं, वो सामना नहीं कर पाते। तो इस चक्कर में क्या होता है, वो दूसरों के ऊपर डिपेंड करने लगते हैं, यानी अपनी लाइफ का रिमोट, अपनी लाइफ का रिमोट दूसरे के हाथ में थमा देते हैं। भाई तुम जैसे कहोगे मैं वैसे करूंगा, या तुम जैसे कहोगे मैं वैसे करूंगी, मुझे तो समझ नहीं आ रहा। मतलब अपने ऊपर विश्वास नहीं है, अपने ऊपर जो विश्वास है ना उस पर शक है और शक पर पूरा विश्वास है। तो ऐसे में हमें करना क्या है, सबसे ज़रूरी बात है क्या कि जो अपनी लाइफ का रिमोट हम दूसरों को दे देते हैं ना, वो नहीं देना उनको। हमें पता है ये हमारी लाइफ है, हमारे लिए क्या बेस्ट है, हम क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते, ये हमसे बेहतर और कौन जान सकता है। तो हम इस तरह से क्यों करते हैं, अपनी लाइफ का रिमोट दूसरों के हिसाब से चलेंगे। देखिए, विश्वास अगर खुद पे हो ना, खुद पे, तो सबसे बड़ी ताकत है। और अगर हम दूसरों के ऊपर विश्वास करते हैं ना, ये हमारी सबसे बड़ी कमजोरी है। और आपको पता है गीता में क्या कहा गया है? गीता में उन्होंने ये कहा है कि तू निराश मत होना, कमजोर तेरा वक्त है, तू नहीं है। कितनी बड़ी बात की है उन्होंने। और हम क्या कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, ये मैं नहीं कर सकता, ये मेरे से नहीं होगा। सोच क्या होनी चाहिए, ये मैं क्यों नहीं कर सकता, मुझसे ये क्यों नहीं होगा, मैं ये करके दिखाऊंगा। ये ना चीज ठाननी है, ये चीज इसको मन में बिठा लेना है। खुद से ही जीतने की जिद है, खुद को ही हराना है। मैं भीड़ नहीं हूँ दुनिया की, मेरे अंदर एक जमाना है। अपने आप को ना पूरा मोटिवेटेड रखना है, मतलब पूरा मोटिवेट, जो अपना विश्वास है ना उस पर विश्वास करना है। तेरे दुख में, तेरी परेशानी में, तेरी तकलीफ में हर समय तेरे साथ हूँ। पहचाना नहीं मुझे, पहचाना नहीं मुझे, देख तो मैं तेरा आत्मविश्वास हूँ। ये जब आत्मविश्वास उड़ान भरता है ना, तो जो सोच होती है ना, उससे भी कहीं बड़े काम करते हैं हम, पता है आपको ये। तो बजाय कि घबरा गए हम, अपना रिमोट दूसरों के हाथ में दे दिया, विश्वास रखिए ना, खुद को चैलेंज कीजिए ना। देखिए जो खुद को चैलेंज करता है ना, वही चेंज करता है खुद को। हीरा तो मान के चलिए ऊपर वाले ने हम सबको बनाया है, पर चमकता कौन है? चमकता वही है जो तराशने की हद तक गुजरे है कि नहीं? लेकिन हम क्या करते हैं, हम ना कंफर्ट जोन में रहना पसंद करते हैं। बस इजी लाइफ चल रही है, जो लाइफ का ढर्रा चल रहा है बस वो ठीक है। एक आदमी टेन टू सिक्स ऑफिस जाता है, बस ये सही है, एकदम बेस्ट है। एक लेडी घर पर सारा दिन रहती है, झाड़ पोछ करती है, काम करती है, फिर सोती भी है, फिर टीवी भी देखती है, बस आराम से चल रहा है, सब आराम से चल रहा है, मतलब कुछ करना नहीं चाहते। इससे क्या होता है कि जो लाइफ है ना वो बहुत डल, बहुत बोरिंग होती रहती है। तो कुछ नया करना है, कुछ नया सीखना है। ये जो मैं बात कर रही हूँ ना कि हम मेंटली वीक क्यों हो जाते हैं, जब इस तरह की डल बोरिंग लाइफ लगती है, मतलब कुछ है ही नहीं करने को, तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा महसूस होती हैं। तो ज़रूरी क्या है कि कुछ करें, कुछ लाइफ में नयापन लाएं। देखिए मतलब हम इतना तो कर ही सकते हैं ना कि कुछ ऐसा करें कि हम भी मुस्कुराएं, हम भी खुश रहें और दूसरों के लिए भी मुस्कुराने की वजह बने। कुछ ऐसा तो कर ही सकते हैं कि नहीं कर सकते? देखिए लाइफ बेहतर होती है जब हम खुश होते हैं, लेकिन बेहतरीन होती है जब दूसरे हमारी वजह से खुश होते हैं। और अगर हम कुछ ऐसा काम करते हैं ना कि जिससे हम दूसरे के चेहरे पे स्माइल ले आते हैं, फिर तो जो मन में जो कॉन्फिडेंस का लेवल होता है ना, वो देखने लायक होता है। कभी भी आजमा के देख लीजिएगा आप, इस चीज़ की शत प्रतिशत गारंटी है। पर एक प्रॉब्लम भी आ जाती है, वो ये कि ना हम बहुत बार अपने आप को कम समझने लगते हैं, मतलब हम खुद ही अपने आप को वीक बना रहे हैं, मेंटली वीक बना रहे हैं। कैसे? तुलना करके, कंपैरिजन करके। हाय वो कितनी सुंदर, हाय वो कितना पैसे वाला, हाय ये, हाय वो, अरे क्या हो गया आपको, क्या पड़ी है? अगर वो कर रहे हैं, अगर वो सुंदर है, अगर वो पैसे वाले हैं तो ठीक है, अच्छी बात है, आपको खुश होना चाहिए। आपकी जो तुलना है ना, अगर तुलना करनी ही है ना आपको, तो अपने आप से करनी है, खुद से। भाई मैं कल ऐसी थी या कल मैं ऐसा था, आज मैं इससे बेहतर बन के दिखाऊंगी या बेहतर बन के दिखाऊंगा। इतनी सी ख्वाहिश है तुझसे है जिंदगी कि जो मेरा अगला कदम है ना, पिछले कदम से बेहतर हो, बस ये चीज़ करनी है। मैं रोज़ इम्प्रूव करूं, रोज़ अच्छा बनने की कोशिश करूं, ये चीज़ करनी है। ये तुलना अपने आप की अपने आप से करनी है। खुद को ना कुछ ऐसे मोटिवेट करना है कि माना कि पीपल और बरगद जैसा विशाल नहीं हूँ मैं, पर गमले में उगने वाली तुलसी भी किसी से कम है क्या?
मतलब मैं तुलसी की तरह हूँ तो क्या हो गया। मतलब ये चीज़ें है ना खुद को मोटिवेट करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम जो कई बार सिचुएशन को देखकर या किसी कॉम्प्लेक्स में आकर डीमोटिवेट हो जाते हैं, तो ये चीज़ें, इस तरह की बात, इस तरह की सोच हमें मोटिवेट करती है। हाँ, इस तरह की जब बातें होती हैं तो हम कमज़ोर पड़ जाते हैं ना, मेंटली वीक हो जाते हैं ना। यही तो नहीं करना। आपको पता है इस तरह की बातें जब हम तुलना करते हैं, कंपैरिजन करते हैं, तो क्या होता है, ये चीज़ें ना हमें अंदर ही अंदर बीमार करती हैं। हम बाहर के खाने की चीज़ों से इतने बीमार नहीं होते, पर जो चीज़ें हमें अंदर ही अंदर खाई जा रही हैं, जैसे ईर्ष्या, जलन, ग्रजेस, गुस्सा, ये चीज़ें ना इतनी ख़राब करती हैं शरीर को, इतनी ख़राब करती हैं कि हमें अंदर ही अंदर खाई जाती हैं। तो कोशिश क्या करनी चाहिए, इनसे बचना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ें हमें मेंटली वीक कर रही हैं। समझ रहे हैं आप इस बात को? हम जो बोलते हैं ना कि मत रखो लड़ाई झगड़ा, किसी से दुश्मनी मत रखो, कोई फ़ायदा नहीं है, है ना, उसको माफ़ करो और भूलो, छोड़ो। ये इसलिए कह रहे हैं कि हमारे भले के लिए ही है। हम मन में गुस्सा रख रहे हैं, बहुत ग्रजेस रख रहे हैं, मतलब दिन रात उबलते रहते हैं, खून खौलता रहता है हमारा। इससे क्या फ़ायदा हो रहा है? क्या सामने वाले को कुछ फ़र्क पड़ रहा है? नहीं पड़ रहा। अपनी हेल्थ खराब हो रही है हमारी, अपनी सेहत खराब कर रहे हैं हम इस चक्कर में। इसलिए ये चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है कि सामने वाले को माफ़ करो, जैसा है चलो छोड़ो और बस हट जाओ, भूल जाओ उसको, इग्नोर करो, कंप्लीट इग्नोर करो, ताकि अपना मन साफ रहे, ताकि हम उस डायरेक्शन में सोचें ही ना, ताकि हम मेंटली स्ट्रांग रहें। अच्छा, एक चीज़ और भी है जो हमें अक्सर मेंटली वीक बना देती है, वो ये कि ना हम जल्दी से ना नहीं कह पाते। किसी ने कुछ कहा तो हाँ हाँ हम कर देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हो जाएगा। मतलब इसलिए करते हैं कि हम बहुत केयरिंग हैं, बहुत लविंग हैं, हम दूसरे को नाराज़ नहीं कर सकते, या एक डर होता है कि सामने वाला हमें छोड़ के ना चला जाए, तो हम ना नहीं कहते और हम कर देते हैं जो काम हम करना ही नहीं चाह रहे, दिल से नहीं चाह रहे, ज़बरदस्ती मजबूरी करके हम कर देते हैं। तो ना कहना आना चाहिए। मतलब अगर हम दुनिया की बात करें ना, दुनिया किस तरह की है, बहुत मतलबी लोग होते हैं, बहुत मतलबी लोग होते हैं। देखिए, पहले तो पूछेंगे, अपना मतलब होगा ना कि how are you, और जब मतलब निकल जाएगा ना, who are you, इस तरह के लोग होते हैं। और हम इनके लिए अपनी लाइफ ख़राब कर रहे हैं, हम इनके लिए हम टेंशन में जा रहे हैं, डिप्रेशन में जा रहे हैं। लोग तो देखिए ऐसे होते हैं, जब ये पूछते हैं ना कि आप क्या काम करते हैं, तो वो ये जानना चाहते हैं कि आपको कितनी इज्जत देनी है। और इन लोगों के लिए तो अगर आप गर्दन भी कटवा देंगे ना अपनी, तो वो कहेंगे अरे यहाँ से काटी, थोड़ी और नीचे से काटनी थी। मतलब इस तरह के लोग हैं। और इनके लिए आप अपने से ऊपर होकर मेंटल स्ट्रेस में रहकर आप इनके लिए काम कर रहे हैं। ना कहना चाहिए, मतलब आना चाहिए। जिस काम में आपकी दिल आपका दिमाग गवाही नहीं दे रहा ना कि मुझे करना चाहिए, ये चीज़ गलत है, मैं नहीं करना चाहता, तो यानी नहीं करनी, नहीं करनी, मतलब इस चीज़ को गांठ मार लीजिए कि हाँ ये तो करना ही नहीं है मैंने। देखिए बेशक हर दिन अच्छा हो या ना हो, पर दिन में कोई ना कोई बात तो ज़रूर अच्छी होती है, तो उस चीज़ को लेकर आप खुश रहिए, उस चीज़ को लेकर ना आप सेलिब्रेट कीजिए कि आज ये अच्छा हुआ। ये छोटी-छोटी बातों में खुशियाँ ढूंढनी है, कहने का मतलब ये है। ये इससे ना हौसला मिलता है। ये जो हम मेंटली वीक हो जाते हैं ना, ये चीज़ें हमें थोड़ा सा ना चार्ज करती हैं। जैसे मोबाइल को हम चार्ज पे लगाते हैं, उसके बाद चार्ज बैटरी थोड़ी सी चार्ज होनी शुरू हो जाती है ना, अप अप अप, ये चीज़ है, ये चार्जर है। छोटी छोटी बातों में खुशियाँ ढूंढनी है, इससे हौसला बढ़ता है। अपने हौसले को ये मत बताइए कि प्रॉब्लम्स कितनी बड़ी हैं, प्रॉब्लम्स को ये बताइए कि आपका हौसला कितना बड़ा है। देखिए भले ही हमारी आर्थिक स्थिति कितनी भी अच्छी क्यों ना हो, लेकिन अगर मानसिक स्थिति अच्छी नहीं है ना, लाइफ को एंजॉय कर ही नहीं पाएंगे हम, कर ही नहीं पाएंगे। इसलिए पूरा फोकस, पूरा ध्यान इस बात पे होना चाहिए कि मेंटली ना हम ठीक रहें, मेंटली स्ट्रांग रहें, मतलब इसको खुश रखें। खुश रखेंगे तो ये मजबूत रहेगा। तो बजाय दूसरों के हाथ में अपना रिमोट देने के, अपनी लाइफ का रिमोट देने के ना, कोशिश यही करनी है कि मैंने इम्प्रूव करना है, मैंने खुद को सुधारना है, मैं कर सकता हूँ, खुद पर विश्वास रखना है। और पता है क्या चीज़ मन में आनी चाहिए? थोड़ा सा निखर जाऊं, बस यही मैंने ठानी है। ऐ ज़िंदगी, ऐ ज़िंदगी, थोड़ा तो रुक जा, अभी हार कहाँ मानी है, अभी मैंने हार कहाँ मानी है। वैसे आप बताएं, आप क्या सोचते हैं इस बारे में, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और इसमें जो बेल का बटन है ना, ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको लग रहा है कि हाँ किसी और के काम भी आ सकती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक, बाय।